जी हाँ दोस्तों पिछले 10 साल के बाद अधार कार्ड वालों पर गिरी गाज अगर नहीं किया ये काम तो लगेगा 15 सो रुपे का जुर्माना इसके लामा 3 साल की जेल तो आगे जानते हैं फटाफट इस वीडियो के अंदर क्योंकि अधार कार्ड एक ऐसा डॉकुमेंट और एक ऐसा वेरिफिकेशन कार्ड है जो हर एक आम नागरे के पास या किसी भी ब्यक्ति के पास अधार कार्ड तो होता ही है तो इसलिए अगर आपके परिवार में या आपका खुद का अधार कार्ड है तो इस वीडियो को अंत तक देखते रहेगा क्योंकि अधार कार्ड यूजर्स के लिए अभी अभी की सबसे बड़ी ख़बर सामने निकल कर आ रही है जिसके बार में आपको जानना जरूरी है करा लेना चाहिए हला की ऐसा करना जरूरी है लेकिन इससे बहुत सारे फायदे होंगे अगर आप अपना अधार कार्ड अपडेट नहीं करते हैं तो वविस्त में आपको कुछ कामों में परसानी हो सकती है इसलिए सरकार ने सभी से अपील की है कि वे अपने अधार कार्ड को अपडेट करा लें अगर आप ऐसा नहीं करते हैं ऑनलाइन अपने डकुमेंट यान की अधार को अपने नजदी की अधार सेंटर पर जा करके अपडेट नहीं करेंगे तो फिर आगे चल करके आपको भारी नुकसान होगा इसके लावा दोस्तों बता दें कि आपको सजा का भी verification दिया गया है दोस्तों बता दें कि अगर आप पिछले 10 सालों से अपने अधार का यूज कर रहे हैं उसे पिछले 10 सालों में एक भी बार update या किसी भी जनसिवा किंदर पजा करके उसे नहीं apply किये हैं तो फिर आपको दोस्तों 15 रुपे का जुरुमाना इसके लामा आपको 3 साल की जेल होगी अगर आप कोई भी अधार कार्ट से काम करने जाएंगे तो तो यह हमारे किंद सरकार की तरब से सभी अधार कार्ट यूजर्स के लिए सबसे बड़ी खबर सामने निकल कर आ रही है क्योंकि इस समय की जमाने में सबसे महत्तपूर दस्तावेज अधार कार्ट को ही दिया गया है और इसका बहुत ही जादा मौत्व है क्योंकि हर एक काम सरकारी हो या प्राइबेट हो सबी में अधार कार्ट लगता है इसलिए हमारे सरकार के तरब से सबी आमनागरी को से अपील की गई है कि अपने अधार कार्ट को अप्डेट करवा लें अगर ऐसा नई करते हैं तो फिर पंदरस रुपे का जिर्माना इसके लावा तीन साल की जेल खाने के लिए तैयार हो जाएए तो इस वीडियो को सेयर कीजिए इस वीडियो को लाइक कीजिए ताकि यह जानकारी औरों को पता चल सके और दोस्त बता दें कि यह एक नॉम्बर 2014 से हमारे दिस में सक्थ आदेस लाग हो रहा है तो चलिए इसी खबर के साथ मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और नई जानकारी में तप्ते के लिए जैहिंद वन दी मादरं